Hello everyone, welcome to Unstoppable. I hope you are doing well guys. काफ़ी लंबे टाइम के बाद मिल रहा हूँ और ये ऐसा नहीं करना चाहिए था, सॉरी गाइस इसके लिए। उम्मीद करता हूँ कि आज से कंटिन्यू रहेगी सारी क्लासेस। तो गाइस आज हम बात करने वाले हैं the Hindu newspaper के ऊपर और आज इसका एनालिसिस देखेंगे। तो बहुत सारे न्यूज़ हैं जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, खास करके UPSC और जितने भी पीसीएस एग्जामिनेशंस होते हैं उन तमाम एग्जामिनेशंस के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये होने वाला है। तो बिना समय गवाए हुए आइए शुरू करते हैं गाइस। तो आज है दिन फ्राइडे और डेट है 11 अगस्त 2023। दिल्ली एडिशन है और the Hindu newspaper का सीरीज है, ठीक है। बहुत सारे आर्टिकल्स आए हैं जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा रिलेवेंट है। पहला तो ये है कि देखो गाइस, कल पार्लियामेंट में अगर बात करूँ तो लोकसभा में बहुत सारे बात बातें हुई, बहुत सारे चीज़ों पे डिस्कशन चला, तो मैं उन सारे डिस्कशन पे ना जाते हुए फाइनल कंक्लूजन पे आता हूँ। देखो गाइस, नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया गया। नो कॉन्फिडेंस मोशन क्या होता है इसके ऊपर हम बातचीत करेंगे आने वाले वीडियोस में, और पॉलिटी के सेशन में हम बातचीत करेंगे कि नो कॉन्फिडेंस मोशन क्या होता है, कौन ला सकता है, कितने लोगों की इस पर सहमति होना आवश्यक है, कितने मेंबर इस पर हस्ताक्षर करेंगे तभी जाकर के इसको लाया जा सकता है। साथ ही इसको ये भी बात करेंगे कि क्या इसे लोकसभा में ही सिर्फ लाया जा सकता है या राज्यसभा में भी लाया जा सकता है। तो तमाम चीज़ों के ऊपर बातचीत करेंगे। फाइनली यहाँ पे अपने देश के जो माननीय प्रधानमंत्री जी हैं वो ये कहते हैं कि भाई देखो, पीस जो है रीइंस्टॉल हो गया है मणिपुर में, ठीक है ना। और लोकसभा में इन्होंने अपना एक भाषण देते हुए बहुत सारी बातें कही, जिसमें इन्होंने अपने अपोजिशन वाले जो लीडर्स थे उनका बहुत अच्छी तरीके से बैंड बजाया और कहा कि आप लोगों ने मतलब कि बहुत सारी बातें कही है इन्होंने, ठीक है। साथ ही इन्होंने अपना 2019 का सफ़र भी बताया, 14 का भी सफ़र बताया और फिर अगले इलेक्शन के बारे में भी बातचीत किया और भी बहुत सारी बातें थी। तो ये तो पॉलिटिकल डिबेट है, तो इसके ऊपर ज़्यादा बातचीत नहीं करेंगे, लेकिन नो कॉन्फिडेंस मोशन हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, that's why यहाँ पे थोड़ी सी बातचीत कर लेते हैं, ठीक है। तो देखो गाइस, नो कॉन्फिडेंस मोशन के ऊपर एक स्पेशल Video आएगा और उससे आप देख लेना, ईच एंड एवरी पॉइंट आपको वहाँ से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद है यहाँ पे एक जो न्यूज़ है कि आपने देखा होगा कि गुरुग्राम में यानी कि हरियाणा में वायलेंस हुआ था। तो ऐसा कहा जा रहा है कि वहाँ के जो पुलिस चीफ हैं उनके द्वारा ये कहा गया है कि देखो ऐसा कोई भी वायलेशन जो है, मतलब कि वायलेंस जो है, ठीक है ना, उसका इंडिकेशन नहीं मिलता है कि हाँ वो पहले से प्री प्लान्ड रहा हो, ठीक है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। ओके, आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ेंगे तो बहुत ही इंपॉर्टेंट आज का एक टॉपिक है जिसके ऊपर हम बातचीत करेंगे। इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसमें चाइना की अर्थव्यवस्था चरमराती हुई दिखाई गई है, तो उसके ऊपर बातचीत करेंगे। लेकिन अभी हम बातचीत करते हैं service bill passed, secretariat removed, 116 assembly follows, ठीक है ना। देखो गाइज, यहाँ पे national capital territory of Delhi amendment bill 2023 लाया गया है और इसमें बहुत सारी बातें कही गई है, ठीक है ना। तो इसमें बहुत सारे पॉइंट ऑफ व्यू जो है आपका पॉलिटिकल है, तो उसको मैं हटाते हुए डायरेक्ट आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बातचीत करूँ तो देखो <clears throat> जो एलजी का अपॉइंटमेंट होता है, यानी कि लेफ्टिनेंट जो गवर्नर है दिल्ली के लिए, you know very well कि Delhi national capital territories of India है, ठीक है ना। और यूँ कहा जाए तो वो यूटी में है, दिल्ली यूटी में आता है, यूनियन टेरिटरीज में आता है। और यहाँ का जो शासन व्यवस्था है वो लेफ्टिनेंट गवर्नर और प्लस चीफ मिनिस्टर दोनों आदमी मिलकर के साथ चलाते हैं। लेकिन इस बिल के आ जाने से अब क्या है कि अब फाइनल जो डिसीजन होगा वो लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब का ही होगा। और भी बहुत सारी बातें कही गई हैं, तो इसको एक बार आप लोग देख लेना। ओके गाइस, तो आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं क्या है न्यूज़। तो यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं तो आगे हमें देखने को मिलता है और भी बहुत सारे अपडेट्स और उसके ऊपर हम बातचीत करें तो यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा न्यूज़ ये निकल के आ रहा है कि आप सभी जानते हैं कि पिछले महीने ही चंद्रयान थ्री को लॉन्च किया गया था और चंद्रयान थ्री अब जो है वो अर्थ के ऑर्बिट से निकल करके मून के ऑर्बिट में पहुँच गया है। तो फाइनली जो इसरो है उन्होंने दो फोटो को रिलीज किया है सोशल मीडिया पे, और जिसको आप पहले ट्विटर के नाम से जानते थे अब उसको प्लेटफॉर्म एक्स के नाम से जानते हैं। तो ट्विटर का एक नया नाम है जिसका नाम है प्लेटफॉर्म एक्स, तो इसे याद रखना गाइस, because हो सकता है कि आपके पीसीएस टाइप के एग्जामिनेशन में आपसे पूछ दे कि प्लांट प्लेटफॉर्म एक्स किसका नाम है, ठीक है ना, ठीक है ना, समझ रहे हो। तो वो ट्विटर का नाम है प्लेटफॉर्म एक्स, तो इसके इसे याद रखना। तो एक्स नाम से ट्विटर को रिलीज किया गया है, तो ये जान लेना। जैसे कि स्पेस एक्स वैसे ही ट्विटर एक्स, समझ रहे हो ना। तो बहुत समझदार हो आप लोग, समझ जाते हो हाल ही में ये। तो चलो गाइस थोड़ी सी बातचीत कर लेते हैं। तो इसरो ने दो फोटो रिलीज किए हैं, दो पिक्चर रिलीज किए हैं, दो इमेज रिलीज किए हैं। एक है अर्थ से, अर्थ एक अर्थ व्यू से देखा गया है, और एक है आपका जो मून से कैप्चर किया गया है। एक मून से कैप्चर किया गया है और एक अर्थ से कैप्चर किया गया है। जो अर्थ वाला है वो लैंडर इमेज कैमरा से किया गया है और यहाँ पे लैंडर हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी कैमरा से किया गया है। तो ये दोनों कैमरा बहुत इंपॉर्टेंट है, तो नाम याद रखना। मून वाले के लिए लैंडर हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी कैमरा है और अर्थ वाले के लिए है लैंडर इमेज कैमरा, ठीक है ना। तो यही दो इमेज रिलीज किया गया है, तो जिसमें बहुत सारी बातें कही गई है, जो आप देख लेना। आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं कि अगला न्यूज़ क्या है। तो बट देखो गाइज, ऐसा नहीं है कि बहुत सारे न्यूज़ आते हैं, ठीक है ना। आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत चंद ही न्यूज़ होते हैं। और यहाँ पे देखो एक इरोजन शब्द आ गया, तो इरोजन और एक डिपोजिशन डिपोजिशन होता है, एक इरोजनल होता है और एक डिपोजिशनल होता है।
इरोजन मीन्स क्या होता है कि जहाँ से भी नदी गुजरती है और जो उसका मेन मुहाना होता है वहाँ से जब गुजरती है तो बहुत सारे पार्ट को काटते जाती है। एक पार्ट से मिट्टी काटती है और दूसरे पार्ट पे ले जाकर के मिट्टी भरती है। तो यहाँ देखो ये इरोजनल प्लेटफॉर्म है, यहाँ से मिट्टी कट, काट रही है आ, ये नदी वगैरह, यहाँ से मिट्टी कट रही है और यहाँ पे ले जाकर के भर रही है। तो यहाँ से इरोजन हो रहा है और यहाँ पे डिपोजिशन हो रहा है। तो ये सारे क्या है, ये एक ज्योग्राफी का पार्ट है, ठीक है ना, और ये ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज को तय करता है। और ये आप कह सकते हो कि जो नदियां हैं वो एक तरफ से मिट्टी काटती है और दूसरी तरफ मिट्टी भरती है। तो जिस जगह से मिट्टी काटती है उसको इरोजन कहते हैं और जहाँ पे भरती है उसको डिपोजिशन कहते हैं, ठीक है। तो यही है, और उसको एक बार आप पढ़ना और, और अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा, नहीं तो दो पॉइंट से ही आपका काम चल जाना चाहिए। ये वाला आर्टिकल बहुत ही बढ़िया है, इसको एक बार पढ़ लेना और टाइम मिले तो ये वाला आर्टिकल भी पढ़ लेना, ठीक है ना। स्टेट और सैंक्शन कलेक्टिव पनिशमेंट, ठीक है ना, तो ये वाला एक बार जरूर पढ़ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये इंपॉर्टेंट है आपका exam point of view IR के रिलेटेड, ठीक है ना। तो ये भी एक बार आप पढ़ सकते हो अगर आपके टाइम मिले तो। इसमें म्यांमार वगैरह से रिलेटेड बातचीत किया गया है और इंडिया म्यांमार के रिलेशनशिप के ऊपर बातचीत किया गया है और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको एक बार देख लेना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं। तो देखो गाइज, आज का एक जो टॉप न्यूज़ है वो ये है कि China deflation cause as the cause for the concern, ठीक है ना। देखो गाइज, सबसे बड़ी बात यह है कि भाई डिफ्लेशन क्या होता है, आप लोगों को पता है इन्फ्लेशन होता है, डिसइन्फ्लेशन होता है, ठीक है ना, यानी कि मुद्रा स्फीति होती है, अपस्फीति होती है, ये सारी चीजें आप जानते हो। तो यहाँ पे डिफ्लेशन क्या है, डिसइन्फ्लेशन तो आप जानते हो कि ये भाई क्या कह रहा है कि अब मंदी आ रही है मार्केट में, तो डिसइन्फ्लेशन है। तो डिसइन्फ्लेशन क्या है, इसका क्या तात्पर्य है, तो इसके ऊपर हम बातचीत करेंगे और ये काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है आप सभी के लिए, क्योंकि अब जो चाइना का जो अर्थव्यवस्था है वो कहीं ना कहीं अब ये बता रहा है कि अब इनका जो ग्राफ है वो ग्राफ जो ऐसे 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 चल रहा था, अब वो ग्राफ यहाँ से ऐसे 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 गिरना शुरू हो रहा है, यानी कि ये अपने एपेक्स को छू लिया और उसके बाद अब ये गिरना शुरू हो रहा है। एपेक्स, ग्राफ, ये सारी चीजों को एक बार समझते हैं। देखो गाइस, डिफ्लेशन जो शब्द है इसका बस एक ही तात्पर्य है कि इसका इकोनॉमी से संबंध है, ठीक है ना, और इसका इकोनॉमी में मार्केट व्यवस्था से संबंध है। डिसफ्लेशन में क्या होता है कि एक समय अवधि होती है, एक फिक्स्ड समय अवधि होती है, और उस फिक्स्ड समय अवधि में क्या होता है कि जो भी गुड्स होते हैं और जो भी सर्विसेज होते हैं, गुड्स एंड सर्विसेज, मेरे शब्दों पे ध्यान देना, गुड्स एंड सर्विसेज की बात कर रहा हूं, जो भी गुड्स हैं और जो भी सर्विसेज होते हैं, ठीक है ना, उसके दाम में क्या होता है, कमी आना शुरू हो जाता है।
याद रखना, कमी आना शुरू हो जाता है, उसका दाम गिरना शुरू हो जाता है। यानी कि डिसफ्लेशन में क्या होता है कि एक फिक्स्ड टाइम टेबल में, एक फिक्स्ड टेन्योर में, एक फिक्स्ड समय में गुड्स और सर्विसेज की दाम में, ठीक है ना, कमी होना शुरू हो जाता है। और कमी होने की वजह से मार्केट में क्या होता है कि डिसफ्लेशन जैसी डिसफ्लेशन जैसी सवालिया पैदा हो जाता है या डिसफ्लेशन जैसा माहौल होने लगता है। यानी कि एक डिफ्लेशन है जिससे गुड्स एंड सर्विसेज का डिमांड में कमी आ गया है और डिमांड में कमी आने की वजह से लोग परचेस करना बंद कर दिए हैं और लोग जब परचेज नहीं करेंगे तो अर्थव्यवस्था ग्रो नहीं करेगी। तो इसके बहुत सारी खामियां हैं। कुल मिलाकर के ये कहना है कि डिसफ्लेशन में जो मांग होता है, यानी कि जो डिमांड होता है गुड्स एंड सर्विसेज का, वो डिमांड गिरना शुरू कर देता है, फॉल करना शुरू कर देता है। और जब फॉल होता है जिसके वजह से अर्थव्यवस्था में मंदी छा जाती है और फाइनली ये अर्थव्यवस्था के लिए नकारात्मक प्रभाव को डालता है। और इस नकारात्मक प्रभाव से उस पूरे देश की जो इकोनॉमी है वो चरमरा सी जाती है। तो इस पूरे आर्टिकल में इसी के ऊपर बातचीत किया गया है और मैंने डिसइन्फ्लेशन आपको समझा दिया है। तो अब इस आर्टिकल को आपको जब पढ़ोगे तो समझने में बिल्कुल भी आपको दिक्कत नहीं हो रहा होगा। अब चाइना के केस में क्या है, तो देखो गाइस, चाइना का जो अर्थव्यवस्था था वो ग्रो कर रहा था, ग्रो कर रहा था, ग्रो करता जा रहा था। लेकिन अब चाइना की जो मार्केट है वहां पे जो वस्तु है और जो सेवा है उन दोनों के डिमांड में गाइस कमी आ गया है। अब कमी आने की वजह से क्या है कि वहाँ का डाउनफॉल होना शुरू हो गया है, वहाँ की अर्थव्यवस्था गिरनी शुरू हो गई है और अब कहीं ना कहीं ये वहाँ की अर्थव्यवस्था कमजोर हो रही है, इस बात को दर्शाता है। क्योंकि वहाँ पे जो लोग हैं परचेजिंग, परचेज कम कर रहे हैं और अब देखो, अब परचेज कम कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि अब जो भी कंपनीज वहाँ पे होंगी वो गुड्स भी उतने अच्छे से नहीं बनाएंगी या उतना ज़्यादा प्रोड्यूस नहीं करेंगी जितना वो पहले करती थी। तो कहीं ना कहीं हर जगह पे ताले लगने वाले हैं, ठीक है ना। तो यही एक कंसर्न था जो मैंने आपको समझाया। अब आगे बढ़ते हैं, आगे हम देखते हैं कि अगला न्यूज़ क्या है। तो यहाँ पे गाइज एक बहुत ही प्यारा सा न्यूज़ निकल के आया है, वो आपका आर्टिकल 370 से रिलेटेड है। यहाँ पे जो सुप्रीम कोर्ट के माननीय चीफ जस्टिस महोदय हैं, उनका जो उन्होंने यहाँ पे कहा है कि भैया जो जम्मू एंड कश्मीर है उनको अपनी सोवरेनिटी को सरेंडर कर देना चाहिए इंडिया के समक्ष, ठीक है ना। क्योंकि इंडिया के, इंडिया को दे देनी चाहिए अपनी सोवरेनिटी, ऐसी बात कही गई है। अब ऐसा किस लिए कहा जा रहा है, क्योंकि बहुत सारी बातें हैं जिसको अगर आप रिलेट करोगे प्रीवियस आप जो भी इंटायर न्यूज़ आ रहे हैं उनसे, तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। दो बातें हैं, मैं एक बात यहाँ पे आपको बता देता हूँ कि 1972 में कहा गया था कि पार्लियामेंट के पास पावर होगा। <clears throat> कि वो प्रिवेंटिव एक्टिविटीज़ और जो थ्रेट है उसके रिगार्डिंग बहुत से, कोई भी कानून बना सकती है। और यहीं पे उन्नीस सौ बावन ईस्वी में क्या हुआ था कि पंडित जवाहरलाल नेहरू जी और शेख मोहम्मद अब्दुल्ला जी के बीच में एक दिल्ली एग्रीमेंट हुआ था और इस दिल्ली एग्रीमेंट में ये बात कही गई थी कि जम्मू एंड कश्मीर को जो पावर होगा, जैसे कि तीन पावर होते हैं, एक होता है रिड्यूशरी पावर। देखो you know very well guys कि तीन सब्जेक्ट होते हैं, स्टेट लिस्ट, कंकरेंट लिस्ट और सेंट्रल लिस्ट। और एक होता है जो ना स्टेट लिस्ट में है, ना सेंट्रल लिस्ट में, ना कंकरेंट लिस्ट में है। एक होता है आपका मतलब कि आ, ये कह सकते हैं रिड्यूसरी पावर, ठीक है ना। तो वो वाली पावर जम्मू एंड कश्मीर को दे दिया गया था कि आप अपने लिए कानून कानून बना सकते हो। जो शक्तियाँ होती हैं जो तीनों में से किसी सब्जेक्ट में मेंशन नहीं है, वो शक्तियों का पावर भी जम्मू एंड कश्मीर को दिया गया था। ये भी बातचीत कही गई है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं और बहुत सारा इसका कंसर्न है। फाइनल जब जजमेंट आएगा तो सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। देखो गाइज, यहाँ पे ये भी पॉलिटिकल डिबेट है, इसके ऊपर बातचीत नहीं करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि और क्या है। ये भी आप देखो तो ये भी पॉलिटिकल डिबेट है और बहुत सारी बहस चली थी कल पार्लियामेंट के अंदर। यहाँ पे देखो ये भी एक अच्छा सा आपको आर्टिकल मिलेगा, ठीक है ना। तो इसको आप एक बार देखना, आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। तो आज के न्यूज़ में गाइज यही सारी अपडेट्स थे, यही सारी न्यूज़ थे जो मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस करा। एक है यहाँ पे कि देखो यहाँ पे जो वाइल्ड जो फायर है, वाइल्ड फायर से बहुत सारी प्रॉब्लम्स होना शुरू हो गई है। और यहाँ पे हाईवाइन जो एक जगह है वहाँ पे वाइल्ड फायर लगा और जिसकी वजह से 36 लोगों की डेथ हो गई है, ठीक है ना। तो यही चीज़ें हैं कि अब नेचर को आप देखो तो अब नेचर अपना स्वरूप बदल रही है, अर्थ कहीं ना कहीं गर्म हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग का इम्पैक्ट बढ़ता जा रहा है। तो ये सारी बातें हैं। आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं अगला न्यूज़ क्या है। तो गाइज हम हमें लगता है कि आज हमने पूरा न्यूज़ को कवर कर लिया है। साइंस के ऊपर ये वाला न्यूज़ है, इसको एक बार आप लोग देख लेना, और कुछ नहीं है खास। तो आज के पेपर में बस इतना ही है गाइज। और द हिंदू का अगर आप अभी तक आपने सब्सक्रिप्शन नहीं लिया तो ले लो, न्यूज़ पर पढ़ना शुरू करो, क्योंकि आपके प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में और साथ ही मेंस एग्जामिनेशन में बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस इधर से आते हैं, ठीक है ना। और बहुत सारे आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत सारे कंसर्न इसमें दिए जाते हैं, तो इसे भी आप ध्यान में रखना। तो आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छी लगी हो तो like, rate, review and share करना मत भूलिएगा। Thank you so much everyone, जय हिंद।